Hello students, welcome back to my channel pharma care. आज हम पढ़ने वाले हैं लैक्सेटिव, कैथरेटिक्स, purgatives. इसका मीनिंग क्या होता है लैक्सेटिव का, परगेटिव का मीनिंग क्या होता है, कैथरेटिक का मीनिंग क्या होता है, इनके डेफिनेशन पढ़ेंगे। उसके बाद हम इनकी क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। उसके बाद हम ब्रीफली डिस्क्राइब करेंगे लैक्सेटिव की कैटेगरी को, परगेटिव और CATHRATICS को। So let's begin with our topic. सबसे पहले हम क्या करते हैं, इंट्रोडक्शन पढ़ लेते हैं। इंट्रोडक्शन में हम डेफिनेशन पढ़ेंगे लैक्सेटिव की और परगेटिव की और इनका मीनिंग समझने वाले हैं। जो लैक्सेटिव होता है वो बेसिकली क्या होता है, लैक्सेटिव बेसिकली वो ड्रग होते हैं जो हमारे बॉडी के अंदर स्टूल्स होते हैं उनको बाहर निकालने में हेल्प करते हैं, इवैक्यूएट करने में हेल्प करते हैं। जो परगेटिव होते हैं वो भी हमारा जो हमारे वाटरी स्टूल्स होते हैं बॉडी के अंदर उनको बाहर निकालने में हेल्प करते हैं। जो परगेटिव होते हैं, लैक्सेटिव होते हैं और कैथरेटिक होते हैं, तीनों वर्ड इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं। मतलब कि लैक्सेटिव की जगह परगेटिव यूज कर सकते हैं और परगेटिव की जगह लैक्सेटिव यूज कर सकते हैं और परगेटिव की जगह हम कैथरेटिक भी यूज कर सकते हैं और, और कैथरेटिक की जगह हम परगेटिव भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद हम पढ़ लेते हैं classification of laxative. Classification basically इसमें क्या होता है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन होती है। इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जो कैटेगरीज है इसके अंडर, वो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हम ब्रीफली बाद में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम कैटेगरी देखते हैं। बेसिकली छह कैटेगरी होती है। सबसे पहली कैटेगरी जो आती है उसके अंदर होता है लैक्सेटिव। लैक्सेटिव के अंदर जो एग्जाम्पल आते हैं वो सबसे पहला एग्जाम्पल है डाइटरी फाइबर्स। डाइटरी फाइबर्स में जो एग्जाम्पल आते हैं, डाइटरी फाइबर्स का मतलब ये होता है कि जो हम मील के दौरान जो फाइबर्स ले रहे हैं अपनी बॉडी में कंज्यूम करने हैं वो उनको बोलते हैं डाइटरी फाइबर्स। सबसे पहला एग्जाम्पल है इसमें है ब्रेन। ब्रेन को हम चारा भूसी भी बोलते हैं आ, हिंदी में अगर किसी को आ, समझना हो तो। उसके बाद आता है मिथाइल सेल्यूलोज। उसके बाद आता है इस्फागुला या इस्फागोल। उसके बाद हमारी जो सेकंड कैटेगरी आती है वो होती है स्टिमुलेंट या इरिटेंट लैक्सेटिव। जो स्टिमुलेट करते हैं या फिर इरिटेट करते हैं हमारे इंटेस्टाइन को, उसको वो इस कैटेगरी में आते हैं। सबसे पहले जो आते हैं इसमें आते हैं फिनोफ्थेलिन एग्जाम्पल, बिसाकोडाइल या सोडियम पीकोसल्फेट। उसके बाद सेकंड इसमें आता है senna, cascara and sagrada. Third category आती है हमारी ऑस्मोटिक। ऑस्मोटिक लैक्सेटिव वो ऑस्मोटिक वैसी ऑस्मोटिक वर्ड से अगर समझा समझना चाहो तो ये वाटर गेन करते हैं और अपना मास गेन करके तब हमारा जो स्टूल्स होते हैं या बाउल्स होते हैं उसको इवैक्यूएट करवाते हैं, मतलब बाहर निकालते हैं। इसमें आते हैं हमारे magnesium sulphate, magnesium hydroxide, sodium phosphate, sodium sulphate, lactulose या पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल।
जो फोर्थ कैटेगरी आती है वो होता है स्टूल सॉफ्टनर। स्टूल को सॉफ्ट करके उसके बाद इवैक्यूएशन करवाते हैं ये। इस कैटेगरी में आते हैं डॉक्यूसेट, लिक्विड पैराफिन। उसके बाद फिफ्थ कैटेगरी आती है five H T four agonist, five hydroxytryptamine agonist. इसके अंदर जो एग्जाम्पल आते हैं वो होता है प्रूकैलोप्राइड। उसके बाद जो लास्ट कैटेगरी आती है वो होती है हमारी पीजी एनालॉग्स जो होते हैं, इसमें एग्जाम्पल आता है लुबिप्रोस्टोन। इसके बाद हम मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पढ़ने वाले हैं, डिफरेंट कैटेगरीज को ब्रीफली डिस्कस करने वाले हैं। तो सब जो सबसे पहले हमारा आता है लैक्सेटिव वो होता है ऑस्मोटिक लैक्सेटिव। इसकी मैकेनिज्म पढ़ने से पहले हम कुछ पॉइंट पढ़ लेते हैं। ये जो ऑस्मोटिक लैक्सेटिव होते हैं वो मैग्नीशियम, सोडियम और पोटेशियम के सॉल्ट होते हैं, और जिन लैक्सेटिव के अंदर मैग्नीशियम और पोटेश फॉस्फेट होता है उनको बोलते हैं सेलाइन लैक्सेटिव। अब इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हम पढ़ लेते हैं। इसका बेसिकली क्या मैकेनिज्म होता है, कैसे ये इवैक्यूएशन करवाता है, जो भी हमारे बॉडी के अंदर बाउल होते हैं उसको कैसे करता है। जब कोई किसी भी पेशेंट को बाउल प्रेजेंट होता है इंटेस्टाइन के अंदर तो वो कैसे एक्ट करता है। जो ऑस्मोटिक परगेटिव होते हैं उसको हम क्या करते हैं, ओरली लेते हैं, और ये हमेशा ऑस्मोटिक लैक्सेटिव जो होता है आ, हमेशा एम्प्टी स्टमक में ली जाता है, और जब हम ऑस्मोटिक लैक्सेटिव को लेते हैं उसके साथ बहुत सारा पानी पीना पड़ता है। अब किसी भी पेशेंट ने या जिस जो भी बंदा हो उसने ऑस्मोटिक परगेटिव ले लिया ओरली, उसके बाद क्या करता है, ये एक से तीन घंटे के बीच में स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन दोनों पे काम करेगा। दोनों पे एक्ट करने के बाद ये सबसे पहली बात तो ऑस्मोटिक कभी भी गट में हमारा एब्जॉर्ब नहीं होता, सीधा इंटेस्टाइन में जाके अपना काम दिखाता है। उसके बाद ये क्या करेगा, इंटेस्टाइन में अपना स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन पे काम दिखाएगा एक से तीन घंटे के अंदर। उसके बाद ये क्या करेगा, बॉडी से ऑस्मोटिक एक्टिविटी के थ्रू ये क्या करेगा, फ्लूइड को ड्रॉ करेगा, मतलब पानी एब्जॉर्ब करेगा। पानी एब्जॉर्ब करने के बाद, ल्यूमन के अंदर पानी एब्जॉर्ब करने के बाद ये बाउल जो होता है हमारा, बाउल स्टूल्स या बाउल जो हमारे इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होता है उसको डिस्टेंट कर देगा। डिस्टेंट का मतलब होता है उसको स्वेल करवा देगा, मतलब बहुत बड़ा करवा देगा, जिसकी वजह से जो पेरिस्टालिसिस है, मतलब जो इंटेस्टाइन की मूवमेंट है, इंटेस्टाइन की मूवमेंट स्टार्ट होने लग जाएगी, स्टिमुलेट करवा देगा उसको, स्टार्ट होएगा, जिसकी वजह से एक से तीन घंटे के बीच में वो क्या करेगा, इवैक्यूएशन में हेल्प कर देगा हमारी स्टूल के, और वो बाहर निकल जाएगा। ये होता है पूरा मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जो ऑस्मोटिक लैक्सेटिव हमारी बॉडी के अंदर या फिर किसी भी की बॉडी के अंदर कैसे काम करता है।
दूसरी कैटेगरी जो हमारी आती है वो होती है BULK FORMING LAXATIVE. अभी BULK FORMING LAXATIVE क्या करता है, BULK FORMING LAXATIVE को हम बल्क फॉर्मर भी बोलते हैं। बल्क फॉर्मर क्यों बोलते हैं ये हम समझ लेते हैं। BULK FORMING LAXATIVE जो होता है वो कभी भी सबसे पहले याद रखना है कि डाइजेस्ट नहीं होता। जब हम इसको ओरली इंजेस्ट करते हैं माउथ के थ्रू, ये कभी भी डाइजेस्ट नहीं होता और ये सीधा इंटेस्टाइन पे जाके काम करेगा। इंटेस्टाइन में जाने के बाद ये क्या करता है, लिक्विड जो प्रेजेंट होता है उसको एब्जॉर्ब करता है और एक सॉफ्ट और बल्कि स्टूल के फॉर्म में स्वेल हो जाता है। स्वेल होने के बाद ये क्या करता है, जो बाउल प्रेजेंट होता है इंटेस्टाइन के अंदर उसको स्टिमुलेट करेगा। जो स्टिमुलेट का किस लिए स्टिमुलेट करेगा, वो बाहर की तरफ पुश करेगा ताकि जो बाउल है वो हमारा इवैक्यूएट हो जाए, बाहर निकल जाए। डिफेकेशन बोलते हैं, डिफेकेशन हो जाएगा बाउल का। अभी भी इसको डायग्राम के थ्रू अगर देखना चाहें तो ऐसे देख सकते हैं। अगर बाई चांस मान लो सेल्यूलोज अगार या ब्रेन या लिनसीड कोई भी ले लिया हमने माउथ के through as a bulk former ले लिया, उसमें क्या करेगा, पानी हमारा जो है पानी एब्जॉर्ब होएगा और ये जो मास है वो बहुत बड़ा हो जाएगा। अब बहुत बड़ा होने के बाद इसके अंदर क्या है, स्टूल भी प्रेजेंट है, उसको क्या करेगा, बाहर की तरफ इवैक्यूएट कर देगा। यही हमारा मेन मोटिव है BULK FORMING LAXATIVE का। इसके बाद हमारा आता है stool softener. Stool softener basically अगर वर्ड से समझना चाहो तो स्टूल सॉफ्टनर, स्टूल्स जो हमारे प्रेजेंट होते हैं इंटेस्टाइन के अंदर उसको सॉफ्ट करके बाहर इवैक्यूएट करवाएगा। ये बेसिकली स्टूल सॉफ्टनर का मतलब होता है। बेसिकली कॉमनली जो हम स्टूल सॉफ्टनर यूज करते हैं इसमें वो होता है डोक्यूसेट। डोक्यूसेट एक सॉल्ट होता है डाइऑक्टाइल सोडियम सल्फोसक्सिनेट का, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं डॉस या फिर डाइऑक्टाइल कैल्शियम सल्फोसक्सिनेट का। उसके बाद ये जो, जो डॉक्यूसेट होता है एक अनायनिक सर्फेक्टेंट होता है, जो कि जो सरफेस टेंशन होती है स्टूल्स की उसको कम कर देता है, जिसकी वजह से क्या होता है हमारा फ्लूइड और फैटी सब्सटेंस जो होता है वो जमा होने लग जाता है, एक्यूमुलेट होने लग जाता है, जिसकी वजह से जो स्टूल्स हैं वो सॉफ्ट होने लग जाते हैं। अब ये जो कॉमन जो स्टूल सॉफ्टनर्स होते हैं वो बेसिकली एक से तीन दिन के अंदर अपना काम दिखाते हैं और ये बेसिकली स्टूल सॉफ्टनर जो होते हैं वो एडमिनिस्टर करे जाते हैं बाय माउथ, ओरली और या फिर एनिमा। एनिमा क्या होता है, एनिमा एक ऐसा सब्सटेंस होता है जिसको, जिसके अंदर स्टूल सॉफ्टनर प्रेजेंट होगा या ड्रग प्रेजेंट होगा, उसको हम बाय रेक्टस एडमिनिस्टर करेंगे और वो अपना काम दिखाता है उधर से। उसके बाद जो डेक्यूसेट होता है, जो ड्रग होता है, वो अपनी एब्जॉर्प्शन, वो लिक्विड पैराफिन की जो एब्जॉर्प्शन होता है उसको इंक्रीज कर देते हैं, इंक्रीज कर देता है। इसीलिए हम कभी भी डॉक्यूसेट को कभी भी हम लिक्विड पैराफिन के साथ कॉम्बिनेशन में कभी नहीं देते। क्यों नहीं देते? क्योंकि लिक्विड पैराफिन के बहुत सारे साइड इफेक्ट होते हैं। सबसे पहला जो साइड इफेक्ट होता है वो होता है लिपिड निमोनिया। लिपिड निमोनिया क्या होता है, जो ड्रग होता है वो ड्रग लंग्स के अंदर चले जाता है, जो कि बहुत हार्मफुल होता है लंग्स के बॉडी या पेशेंट के पेशेंट के लिए। आ, इसीलिए हम कभी भी लिक्विड पैराफिन को बेड टाइम पे नहीं देते और जब भी कोई पेशेंट है उसको वो अगर लाइंग पोजीशन में होगा, मतलब लेटा होगा वो पेशेंट, तो उस कंडीशन में हम नहीं दे सकते। दूसरी जो एडवर्स इफेक्ट है, अगर हम लॉन्ग टर्म तक लिक्विड पैराफिन को यूज करते हैं तो उसमें क्या होता है, जो विटामिन ए है, विटामिन डी, विटामिन ई और विटामिन के की एब्जॉर्प्शन जो है वो कम होने लग जाएगी और बॉडी में उसकी कंसंट्रेशन कम होने लग जाएंगी, जिसकी वजह से जो साइड इफेक्ट है vitamin A, vitamin D, E और के के साइड इफेक्ट बॉडी के अंदर दिखने लग जाएंगे। जो थर्ड इसकी साइड इफेक्ट है वो है leakage of faecal matter. Faecal matter अपने आप ही लीक होने लग जाएगा, जिसकी वजह से सॉइलिंग ऑफ क्लोथ होने लग जाएगी, मतलब कि जो पेशेंट होगा वो कपड़े अपने गंदे करता रहेगा, अपने आप लीकेज होने लग जाएगी फीकल मैटर की। जो हमारा लास्ट आता है लैक्सेटिव वो होता है स्टिमुलेंट या इरिटेंट लैक्सेटिव। अब इसका मतलब क्या होता है स्टिमुलेंट, ये किसी चीज को इरिटेट करेगा, क्योंकि वर्ड ही बता रहा है आपका इरिटेट इरिटेंट लैक्सेटिव। अब इरिटेंट लैक्सेटिव किसी को इरिटेट करने वाला है, तो किस चीज को इरिटेट करेगा ताकि हमारा जो स्टूल्स है या बाउल्स है वो बाहर की तरफ निकल जाए या फिर इवैक्यूएट हो जाए। आ, सबसे पहला जो हमारा ये काम दिखाता है वो होता है एंट्रिक न्यूरॉन्स के ऊपर और जीआई म्यूकोसा के अंदर। एंट्रिक न्यूरॉन्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं? ये प्रेजेंट होते हैं आपके इंटेस्टाइन के अंदर और जीआई म्यूकोसा मतलब गट के अंदर ये काम करने वाला है। दूसरा इसका ये होता है कि ये बेसिकली काम करता है स्टिमुलेंट और इरिटेंट। ये हमारा जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स होते हैं और साइक्लिक एडिनोसाइन मोनोफॉस्फेट का जो लेवल होता है उसको बढ़ा देता है। बट ये क्या करता है, जो सोडियम आयन होते हैं और पोटेशियम एटीपीएस की एक्टिविटी जो इंटेस्टाइनल म्यूकोसा के अंदर होती है उसको कम कर देता है, मतलब उसको इनहिबिट कर देता है। आ, उसके बाद इसकी वजह से क्या होता है, इसको इसकी इनहिबिशन और पीजीज की इंक्रीज करने के लिए साइक्लिक एएमपी का जो लेवल बढ़ता है उसकी वजह से क्या होता है, जो वाटर या फिर इलेक्ट्रोलाइट होता है उनकी सिक्रीशन जो होती है वो बढ़ जाती है म्यूकोसा के अंदर, जिसकी वजह से जो पेरिस्टालिसिस होती है, जो मूवमेंट होती है इंटेस्टाइन की, वो बढ़ने लग जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है फाइनली जो हमारा स्टूल होता है या बाउल होता है, जो सेमी सॉलिड सेमी फ्लूइड जो स्टूल्स होते हैं वो इवैक्यूएट हो जाते हैं, मतलब बाहर की तरफ निकल जाते हैं।
अगर हमने स्टिमुलेंट या इरिटेंट को लार्ज डोज में दिया, बहुत ज़्यादा डोजेस में दे दिया किसी भी पेशेंट या किसी भी बंदे को, तो उसमें क्या होता है कि उस उसकी बॉडी से फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट का लॉस बहुत ज़्यादा होने लग जाता है, जिसकी वजह से बॉडी में फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट का डिसबैलेंस होने के बहुत ज़्यादा चांस हैं। Uh, उसके बाद इसका कॉन्ट्रडिक्शन होता है हमारा प्रेगनेंसी के दौरान। प्रेगनेंसी प्रेग्नेंट लेडी जो होती हैं उनको हम कभी भी स्टिमुलेंट या इरिटेंट लग्जेटिव नहीं देते। क्यों नहीं देते? क्योंकि उनके अंदर क्या होता है, रिफ्लेक्स स्टिमुलेशन हो जाता है यूट्रस का। इसका मतलब होता है कि यूट्रस का कॉन्ट्रैक्शन करवा देगा। इस रिफ्लेक्स स्टिमुलेशन ऑफ यूट्रस को हम फर्ग्यूसन रिफ्लेक्स भी बोलते हैं।